तो चलिए आज हम बनाते हैं बहुत ही टेस्टी नाश्ता जो कि बच्चे अपने टिफिन बॉक्स में भी लेकर के जा सकते हैं।
पके हुए केलों से बड़ा ही स्वादिष्ट नाश्ता। कई बार क्या होता है कि आपके घर में पके हुए केले रह जाते हैं और उनको कोई खाना नहीं चाहता, तो आज हम पके हुए केलों से स्वादिष्ट नाश्ता बनाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये 2 पके हुए केले ले लिए हैं और उनको फोर्क की सहायता से या मैशर की सहायता से हम उसको अच्छे से मैश कर लेंगे। उनको छील लिया है और उनको मैश कर लिया है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे 2 कप गेहूं का आटा। केलों को मैश करने के बाद में हमें यहाँ पर 2 कप गेहूं का आटा डाल देना है और उसके बाद में आधा चम्मच डाल देंगे इलायची पाउडर और 1 कप हम यहाँ पर डाल देंगे पिसी हुई चीनी या बूरा डाल देंगे। अब हम इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके इसका एक कड़ा डो तैयार करेंगे। हमें इसके अंदर शुरू में बिल्कुल भी दूध या पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो केले की वजह से क्या है, इसमें बिल्कुल अपने आप ही बाइंडिंग होने लगेगी, जिससे कि एक कड़ा डो तैयार हो जाएगा। इसका हम कड़ा आटा तैयार कर लेंगे। हमें इसके अंदर सोडा या इनो की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। और ये देखिए बिना पानी के ही ये कड़ा आटा तैयार हो गया है। हमें इसका आटा रेस्ट करने के लिए भी नहीं छोड़ना है, क्योंकि जो चीनी जो है इसमें वो पानी छोड़ने लगेगी। अब एक इसकी बड़ी सी लोई ले लेंगे और इसके दोनों तरफ हम घी लगा करके इसकी एक बड़ी रोटी तैयार कर लेंगे। हमें इसकी किसी भी शेप में रोटी तैयार कर सकते हैं, क्योंकि हमें इसकी कटिंग करनी है। आप किसी भी ग्लास या कटोरी से इसकी कटिंग कर सकते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पर ग्लास की सहायता से इसकी कटिंग कर ली है और ये बिल्कुल गोल गोल पूरी की तरह ये तैयार हो गया है। अब मैंने यहाँ पर ऑयल पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था और ये देखिए एक ही बार में हमारी ये 4 पूरी तैयार हो चुकी हैं। और ऑयल को हमें ज़्यादा हाई फ्लेम पर नहीं रखना है, ऑयल को हमें मीडियम फ्लेम पर ही रखना है, नहीं क्योंकि इसमें हमने चीनी का यूज़ किया है जिसके कारण ये जल्दी ब्राउन हो जाएंगी। और मैंने ये 5-6 पूरी यहाँ पर डाल दी हैं और ये देखिए पूरियाँ बिल्कुल गोलगप्पे की तरह बिल्कुल फूल चुकी हैं और ये गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं। और अब हम इसको निकाल लेते हैं और इसको किचन टॉवल पर निकाल लेंगे। और भी हेल्दी बनाने के लिए इसको आप घी में भी फ्राई कर सकते हैं या इसके पराठे भी बना सकते हैं। और ये पूरियाँ जो है वो हमारी बनकर के तैयार हैं। तो पके हुए केले की ये recipe आपको कैसी लगी? ये देखिए मैं एक पूरी तोड़ करके दिखाती हूँ आपको। ये ऊपर से कितनी क्रिस्पी है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट है। आप इन पूरी को 2 दिन के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। आप इस recipe को जरूर ट्राई कीजिए।
आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो उस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। खाएं पिए और एंजॉय करें।